तो दोस्तो आज हम आपको लेकर आए हैं जोदपूर सिटी की गलियों से निकलते हुए 9 किलोमेटर दूर मंदोर गार्डन्स में आपको एक पर फिर से बता दें कि यह पार्क यह निकि मंदोर गार्डन जोदपूर सिटी से उत्तर की तरफ 9 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है जो मार्वाड के महराजाओं की पूर्व राजधानी थी मंदोर का प्राचीन नाम मांडव पूर था और ये पहले जैसे मिन बताया कि मार्वाड की राजधानी हुआ करती थी राव जोदपूर ने मंदोर को असरक्षित मानकर सुरक्षा के लिहाज से चिडिया कूट परवत पर महराणगर का नर्मान कर अपने नाम से जोदपूर को बसाया था तथा इसे यानि की मंदोर को मार्वाड की राजधानी बनाया बगीचे में जोदपूर के कई शाही शासकों के समारप यानि की चत्रियां मौजूद हैं जो की अपने अद्बुत वास्तुकला का नमूना पेश करती हैं इन चत्रियों में से सबसे उतक्रेष्ट महराजा अजीद सिंग का शाही समारप है जिसे 1793 में बनाया गया था यानि की 1793 में जिसे 1794 ट्री आंबगन कृविन से बहुत करता ट्रा था युष समारप यानि की 174 ट्रुव जब बलास्त करती हैं मंदोर का हिंदी में अर्थ है एक प्रकाड की वीना या सारूंगी मान्यता है कि रावन की ससुराल जोधपूर में है रावन की पतनी महरानी मंदोदरी जोधपूर के मंदोर के राजा की पुत्री थी लंका से जब रावन बरात लेकर जोदपूर के मंडोर आये थे तब उनके साथ बरात में गोदा गोत्र के श्रीमाली ब्रहमन भी यहां आये थे इस गारड़न यानि इस उद्धान में बनी कलातमक इमारतों का निर्मान जोदपूर के महराजा अजीत सिंग वा उनके पुत्र महराजा अभे सिंग के शासनकाल के समय 1714 से 1749 के बीच किये गए थे उसके पश्चाद जोदपूर के विभिन राजाओं ने इस उद्धान की मरमत आधी आधुनिक धंग से सजाया और इसका विस्तार किया अपने उंची चटानी चबूतरों के साथ अपने आकरशक बगीचों के कारण ये प्रचलित पिकनिक स्थल बन गया है यहाँ पर देशी विदेशी प्रयटकों की भीड लगी रहती है मंडोर फोड की तरफ तो उसकी हिस्ट्री और इसके किसी के बारे में जाने के लिए please subscribe to our channel and don't forget to press bell icon हमारा चैनल subscribe कीजे और bell icon को press करना मत भूला so keep watching thanks for watching and keep sharing and liking our video thank you till then take care bye कर दो दूँThat